जब तक टाइगर मरा नहीं तब तक टाइगर हारा नहीं।
मैं तो लुट पुट लुट पुट लुट पुट गया।
पापा।
सुनाई दे रहा है, बहरा नहीं हूं मैं।
दोस्तों, मेगा स्टार Salman Khan की फिल्म टाइगर 3 ने दुनिया भर में ताबड़तोड़ कमाई कर ली है और यह फिल्म दूसरे हफ्ते में भी ताबड़तोड़ कलेक्शन करती ही जा रही है और अब किसी के बाप से भी रुकने वाली नहीं है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टाइगर 3 के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, साथ ही साथ बॉलीवुड बादशाह और किंग खान की फिल्म डंकी के बारे में और पैन इंडिया सुपरस्टार प्रभास की फिल्म सालार और रणबीर कपूर की फिल्म एनिमल के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि इन चारों फिल्मों में आपके पसंद की फिल्म कौन सी है। तो सबसे पहले बात करें अगर बॉलीवुड की फिल्म एनिमल के बारे में, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है कबीर सिंह और रेड्डी जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों के डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा ने, और इस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं बॉलीवुड के सुपरस्टार रणबीर कपूर, साथ ही साथ बॉबी देओल, अनिल कपूर, रश्मिका मंदाना। तो दोस्तों इस फिल्म को रणबीर कपूर के करियर की मोस्ट अवेटेड फिल्म एनिमल, जिसको रिलीज होने में अब सिर्फ छह दिनों का समय और बाकी है, और इस फिल्म का ट्रेलर हमें कल देखने को मिला था, जिसमें रणबीर कपूर खूंखार अवतार में दिखाई दिए। बॉबी देओल का भी खतरनाक अवतार हमें देखने को मिला। ट्रेलर को ऑडियंस का प्यार और सपोर्ट मिल चुका है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि एनिमल फिल्म की एडवांस बुकिंग कुछ दिनों पहले यूएसए में शुरू कर दी गई थी, जहां पर फिल्म को एडवांस बुकिंग में काफी जबरदस्त रिस्पॉन्स मिला और कहीं ना कहीं एनिमल रणबीर कपूर के कैरियर की अब तक की सबसे बड़ी ओपनिंग लेने वाली फिल्म ओवरसीज मार्केट में बनने वाली है। क्योंकि दोस्तों यहां पर बात की जाए एनिमल के ओवरसीज एडवांस बुकिंग के बारे में, तो फिल्म ने अभी तक सिर्फ यूएसए में एडवांस बुकिंग में तिरासी हजार डॉलर की कमाई की है, जो कि इंडियन करेंसी के हिसाब से लगभग 70 लाख रुपए होते हैं। दोस्तों फिल्म अभी से ही एडवांस बुकिंग में शानदार कमाई करती जा रही है। जबकि फिल्म की एडवांस बुकिंग इंडिया में शुरू होगी तो ये फिल्म इंडियन Box Office पर भी एक धमाकेदार ओपनिंग लेगी। हालांकि दोस्तों आपको क्या लगता है रणबीर कपूर की एनिमल पहले दिन Box Office पर कितनी कमाई करेगी, कमेंट करके जरूर। लेकिन दोस्तों अब बात करें पैन इंडिया फिल्म सालार के बारे में, तो केजीएफ, केजीएफ चैप्टर 2 के ब्लॉकबस्टर डायरेक्टर प्रशांत नील के डायरेक्शन में बन रही है एक्शन पैक्ड फिल्म सालार, जिस फिल्म में हमें देखने को मिलेंगे pan India superstar Prabhas, Shruti Haasan. बताना चाहूंगा दोस्तों यहां पर सालार फिल्म को भी रिलीज होने में अब कम से कम 25 दिन से ज्यादा का समय बाकी है।
लेकिन इस फिल्म की भी एडवांस बुकिंग यूके और यूएसए जगह पर शुरू हो चुकी है, छह दिन पहले है और फिल्म को एडवांस बुकिंग में जो रिस्पांस मिला है वो पूरी तरह से धमाकेदार है और खतरनाक है। जी हां दोस्तों, आप सभी को बताते चले कि हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ पांच भाषाओं में रिलीज होने जा रही है फिल्म सालार ने अभी तक यूएसए एडवांस बुकिंग में कमाई की है एक लाख तिरसठ हजार डॉलर की। वहीं यूके में फिल्म की एडवांस बुकिंग अड़तालीस हजार डॉलर की। यानी कि दोस्तों फिल्म ने यूके यूएसए से एडवांस बुकिंग में दो लाख से ज्यादा डॉलर की बुकिंग कर ली है, जो कि इंडियन करेंसी के हिसाब से एक करोड़ चौसठ लाख रुपए होते हैं। जी हां दोस्तों, यहां पर सालार फिल्म को रिलीज होने में अभी भी 25 दिन से ज्यादा का समय बाकी है, लेकिन ये फिल्म एडवांस बुकिंग में अभी से ही शानदार कमाई कर चुकी है। बताना चाहूंगा दोस्तों, सालार फिल्म का जो ट्रेलर है वो रिलीज होने वाला है एक दिसंबर को, यानी कि कुछ दिनों बाद। यानी हमें देखने को मिलेगा कि क्या प्रशांत नील और प्रभास ने आखिर सालार में क्या यूनिक्स बनाया और क्या सालार के अंदर केजीएफ का कोई कनेक्शन बनता है या नहीं। क्योंकि दोस्तों यहां पर अगर सालार में केजीएफ फ्रेंचाइजी का कोई भी कनेक्शन हुआ या फिर यश का कोई भी केमियो निकल गया तो समझ जाइए कि सालार फिल्म Box Office के सभी रिकॉर्ड तोड़ सकती है। वहीं अब अगर बात करें मेगा स्टार Salman Khan की फिल्म टाइगर थ्री के बारे में, तो भैया Salman Khan की टाइगर थ्री जिस फिल्म को सिनेमा घरों में इस वक्त चल रहा है दूसरा हफ्ता, और फिल्म दूसरे हफ्ते में भी करती जा रही है दमदार कमाई। जी हां दोस्तों, आप सभी को बता दें कि मनीष शर्मा के डायरेक्शन में बनी action packed film tiger three, जिस फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु तीन भाषाओं में रिलीज किया, इस फिल्म में हमें Salman Khan, कैटरीना कैफ के अलावा इमरान हाशमी भी देखने को मिले थे। बताते चले दोस्तों आपको कि फिल्म को सिनेमा घरों में जहां एक तरफ तो दूसरा हफ्ता चल रहा है, लेकिन इस फिल्म की जो कमाई है वो अभी भी रुकने का नाम नहीं ले रही है। अगर बात करें टाइगर थ्री के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि टाइगर थ्री ने कल तक ही इंडिया से नेट कलेक्शन हिंदी वर्जन में दो सौ अड़तीस करोड़ पैंतीस लाख रुपए का किया था। वहीं कल तक इस फिल्म ने तमिल और तेलुगु से नेट कलेक्शन छह करोड़ पैंतालीस लाख रुपए का कर चुकी थी। यानी कि दोस्तों ये फिल्म कल तक मतलब कि चौदह दिनों में all over India net collection दो सौ चौवालीस करोड़ अस्सी लाख रुपए का कर चुकी थी। बात करें इस फिल्म के आज यानी कि चौदहवें दिन के कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर Salman Khan की फिल्म टाइगर थ्री ने चौदहवें दिन ऑल ओवर इंडिया से नेट कलेक्शन लगभग दस करोड़ पचास लाख रुपए का किया और इसी के साथ टाइगर थ्री का जो ऑल इंडिया नेट कलेक्शन है वो दो सौ इक्यावन करोड़ तीस लाख रुपए का हो चुका है। तो इंडिया का ग्रॉस कलेक्शन दोस्तों तीन सौ छह करोड़ रुपए। बता दें दोस्तों कि जो फिल्म का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है अब तक का वो हो रहा है लगभग चार सौ दस करोड़ रुपए।
जी हां दोस्तों, टाइगर 3 आज दुनिया भर में 410 करोड़ रुपए की कमाई कर रही है। तो दोस्तों फिल्म ने 400 करोड़ का आंकड़ा तो पार कर दिया है। अब देखते हैं कि ये फिल्म 500 करोड़ कब तक कमाती है और फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है वो आखिर कहां तक जाता है। लेकिन दोस्तों अब यहां पर बात की जाए 2023 की इंडियन सिनेमा के किंग खान शाहरुख खान की फिल्म डंकी के बारे में, तो भैया इस साल तो पूरी तरह से सिनेमा घरों में राज रहा है शाहरुख खान का, क्योंकि पहले उन्होंने पठान जैसी all time mega blockbuster film दी और पठान के बाद दूसरी फिल्म आई जवान, जो कि पठान से भी कई गुना बड़ी ब्लॉकबस्टर रही। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि जवान और पठान के बाद एक बार फिर से किंग खान यानी कि शाहरुख खान सिनेमा घरों में धमाका करेंगे और उनकी अगली फिल्म डंकी शायद इस साल की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित होगी, क्योंकि दोस्तों पिछले दिनों ही जब डंकी का फर्स्ट टीजर आया था, वो टीजर देखने में पूरी तरह से ब्लॉकबस्टर लगा था और सभी को डंकी का टीजर काफी पसंद आया था। लेकिन दोस्तों फाइनली अब आपको बता दें कि जो डंकी का फर्स्ट सॉन्ग है लुट पुट गया, वो रिलीज हो चुका है और ये सॉन्ग देखने में पूरी तरह से शानदार वाइब्स दे रहा है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अरिजीत सिंह की आवाज में गाया हुआ गाना लुट पुट गया सॉन्ग सुनने में काफी ज्यादा मजेदार लग रहा है। इस गाने को आप एक बार सुनोगे तो अच्छा लगेगा, दूसरी बार सुनोगे तो और भी अच्छा लगेगा और तीन चार बार सुनने के बाद आपको यह गाना दिन भर याद रहने वाला है। तो गाना तो सुनने में काफी जबरदस्त है, साथ ही साथ वीडियो के अंदर शाहरुख खान का जो एक्शन स्वैग है काफी कमाल का है और शाहरुख खान और तापसी पन्नी की जो केमिस्ट्री है वो भी बहुत अच्छी लग रही है। और इस गाने में शाहरुख खान का डांस भी आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा और जिस तरह से गाने को पंजाब में शूट किया गया है वो देखने में काफी जबरदस्त लग रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर डंकी फिल्म का टीजर भी सुपरहिट, पहला गाना भी सुपर डुपर हिट। अब देखते हैं कि फिल्म का ट्रेलर किस तरह का निकल के आता है और क्या डंकी और सालार के क्लेश में शाहरुख खान प्रभास को हरा पाते हैं या नहीं। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है, सालार और डंकी के क्लेश में कौन जीतेगा, शाहरुख खान या फिर प्रभास? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। बाकी और भी ऐसी ही अपडेट्स पाने के लिए आपके अपने चैनल BOLLYWOOD REVIEW को सपोर्ट करें, प्यार दें और सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको सबसे पहले हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों।